अगर आप crude oil में short term trading करते हो और नहीं जानते कहाँ पर bind करें कहाँ पर selling करें और क्या stop loss होना चाहिए और क्या target रहेगा तो इस वीडियो को last तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तों मैं आनिल आप सबका आपके अपने YouTube चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज तारीक है 18 फर्वरी 2023 टाइम हो रहा है शाम के 4 बच के 43 मिनट और आज दिन है Saturday फ्रेंज हमने last वीडियो में बात की थी crude oil की जिसका target अचीव हो गया है और आपने इस levels पर ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनेरेट की होगी फ्रेंज आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो फ्रेंज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी request अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे Friends इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइट करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके फ्रेंज आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे क्योंकि आधाधूरा ज्यान बहुत डेंजर्ज हो सकता है आज बात करेंगे क्रूड ओयल की जिसका कॉंट्रेक्ट है माच्चे का फ्रूड ओयल जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 6,261 रुपे के आस-पास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है 9,635 रुपे और इसका लेटस्ट लो पोस्ट हुआ है 5,832 रुपे फंडामेंटल व्यू की बात की जाये तो बरती हुई ब्याजदरे और चायना की और से दिमांग जियो पॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चड़ाव इन सारी बातों का असर प्रूड ओयल के उपर देखने को मिल सकता है इंपोटेंट स्पोर्ट की बात की जाये तो स्पोर्ट यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस उपर की तरफ जा सकता है पहला स्पोर्ट 6,062 रुपे दूसरा स्पोर्ट 5,836 रुपे और तीसरा स्पोर्ट 5,622 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर प्राइस इंपोर्ट को तोड़के निचे की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही स्पोर्ट बाद में रेजिस्टेन्स का काम करेंगे इंपोर्टेन्ट रेजिस्टेन्स की बात की जाए तो रेजिस्टेन्स यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस निचे की तरफ आ सकता है पहला रेजिस्टेंस 6,411 रुपे, दूसरा रेजिस्टेंस 6,717 रुपे के आसपास दिहाई दे रहा है अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के उपर की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में स्पोर्ट का काम करेंगे मन्थली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगिटिव दिखाए दे रहा है वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो trained नेगिटिव दिखाये दे रहा है और अगर डैली चाट पे rained की बात की जाये तो trained नेगिटिव दिखाये दे रहा है तो करना क्या चाहिए आइए देखते हैं इससे पहले फ्रेंज आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना फ्रेंज जो बाय है उनके लिए सलाह रहेगी ट्रेडिंग अवोइड की स्ट्रेटेजी अपनाए फिलहल बाजार अभी नेगिटिव दिखाई दे रहा है करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवार्ड रेशियो देखे तो रिस्क 199 रुपे और रिवार्ड 150 रुपे के हिसाब से रिस्क रिवार्ड रेशियो दिखाई दे रहा है अगर आप bind करना चाहते हैं, तो bind level जो है, current price 6,261 रुपे से 199 रुपे निचे यानी 6,062 रुपे के आसपास bind करें, target रहेगा 6,411 रुपे, अगर ये target अचीव होता है, तो second target रहेगा 6,717 रुपे, और इसके लिए stop loss रहेगा 6,047 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिन stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है, अगर आपने top level पे already buy किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 6,062 रुपे के आसपास average करें, अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है, तो आप 5,836 रुपे के आसपास 30% quantity average क करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और अभी major trend negative दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे, जो सेल है उनके लिए सलाह रहेगी, sale on right की strategy अपनाए, फिलहाल बजार अभी negative दिखाए दे रहा है, current price पर sale side का risk reward ratio देखे तो risk 150 रुपे का 92 के हिसाब से risk reward ratio दिखाई दे रहा है, अगर आप selling करना चाहते हैं, तो selling level जो है, current price 6,261 रुपे से 150 रुपे उपर, यानी 6,411 रुपे के आसपास selling करे, target रहेगा 6,062 रुपे, अगर ये target अचीव होता है, तो second target रहेगा 5,836 रुपे, और इसके लिए stop loss रहेगा 6,427 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिन stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है, अगर आपने lower level पे already sale किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 6,411 रुपे के आसपास average करे, अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है, तो आप 6,717 रुपे के आसपास 30% quantity average करे, जैसे कि हमने पहले भी बताया, अबर agent करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और अभी major trend, negative, दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे, ओवर और trend negative रहेगा, sale on rise करके चले लेकिन streak stop loss के साथ, आने वाले दिनों में, sales side target 6062 रुपे और 5836 रुपे और 5622 रुपे के आसपास देखने को मिलेंगे, friends अगर आप इन levels पे trade करना चाहते हो, तो आपके financial expert की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस financial market में सही गलत की समझ जरूर रखे, और आपके profit and loss की जिम्मेदारी खुद ही ले, और अपना money management और risk reward ratio अच्छे से maintain करे, अपनी trading में back tasting या paper trading जरूर करे, उसके बाद ही trading करे, अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे, और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे, साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की latest update आपको लगातार मिलती रहे, धन्यवाद